Hello friend, C G P S C HANDWRITTEN NOTES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। चलिएगा, आज हम लोग अपने बाल विकास का मॉडल पेपर दूसरा लेके आ गए हैं। शानदार मॉडल पेपर आप लोग के लिए तैयार किया गया है। इसमें नए क्वेश्चनों का समावेश है, आपको सारे नए क्वेश्चन ही देखने को मिलेंगे। बहुत ही मज़ा आएगा आपको जब इसको सॉल्व करेंगे तो। तो पूरे अंतिम तक बने रहिएगा, ठीक है। सबसे पहले आप लोग क्या कीजिए, शेयर कर दीजिए एक बार फिर, ठीक है। ज़्यादा लोग अभी लाइव नहीं है, जितने ज़्यादा लोग जुड़ेंगे हमको उतना ही मज़ा आएगा क्वेश्चन सॉल्व कराने में। तो सबसे पहले नीचे देखिए शेयर का बटन, वहाँ से जाके व्हाट्सअप में आप शेयर कर दीजिए अपने स्टेटस में। चलिए कर दीजिए, फिर स्टार्ट करेंगे आगे। और जो नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि जो भी चैनल आप लोग के चैनल में अपलोड हो वीडियो आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है। चाहे लाइव क्लास हो तो उसके बाद तीस मिनट पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है। तो आप लोग चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए, और सब्सक्राइब करेंगे उसी के बगल में घंटी बना हुआ है तो उसको ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ठीक है। और चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। बाकी शेयर कर दिए होंगे आप लोग, जुड़ गए होंगे। अब देखिए लाइव चैट है आपका, कमेंट बॉक्स में नहीं करना, लाइव चैट करके है, वहाँ ओपन कर लीजिए, वहाँ आप लोग को इसका आंसर बताते जाना है। और तीस क्वेश्चन लिए हम लोग, जैसे एग्जाम में आता है वैसे भाग वन में रहता है, तो भाग वन डाल के हम लोग इसको लिए हैं। तो आप थर्टी क्वेश्चन आप लोग बताइएगा कितना आपका सही होता है, ठीक है। स्टार्ट करें, रेडी हैं आप लोग अभी? लाइव चैट ऑन कर लिए, चलेगा। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोग को स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, सृजनवाद में, सृजनवाद में क्या होता है बताना है। बच्चे सीखने की प्रक्रिया में निष्क्रिय रूप से प्रतिभाग करते हैं, शिक्षा शिक्षक केंद्रित होती है, शिक्षा बाल केंद्रित होती है, शिक्षा व्यवहारवादी होती है। तो बताइए क्या होता है इन चारों में से सृजनवाद में। चलेगा, लाइव चैट में आप लोग आंसर देते जाएंगे, लाइव चैट ऑन कर लीजिए आप लोग सभी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, चलेगा, तो आप लोग का आंसर दीजिए। तो इसका आंसर ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए, जो सृजनवाद शिक्षा के क्षेत्र में एक ऐसी विचारधारा है ये जो बाल केंद्रित शिक्षा को पोषित करती है, अर्थात इसमें शिक्षक अधिगम प्रक्रिया का केंद्र बिंदु बालक होता है, इसीलिए इसको शिक्षा बाल केंद्रित होती है बोलते हैं सृजनवाद में, ठीक है। मैं आपको डिटेल भी बताते जाऊंगा, साथ ही साथ आपको नोट करना होगा नोट कर लीजिएगा, ठीक है। जो इसका क्वेश्चन का आंसर है या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। चलेगा, सेकंड क्वेश्चन की ओर आते हैं। सेकंड क्वेश्चन स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, बच्चों में अच्छे चरित्र के निर्माण के लिए पाठ्य पुस्तकों में चरित्र निर्माण संबंधी पाठ होने चाहिए, चरित्र निर्माण के लिए व्याख्यान दिए जाने चाहिए, कक्षा कक्ष गतिविधि इस प्रकार से हो कि बच्चों के चरित्र निर्माण में सहायता मिल सके, महापुरुषों की जीवनी बच्चों को पढ़ाई जानी चाहिए। सबसे बेस्ट आंसर आपको चुनना है। आंसर तो सभी सही है, लेकिन इसमें सबसे बेस्ट क्या करना चाहिए वो आपको चुनना रहता है इसमें बाल विकास पे। चलिए कमेंट कीजिए आप लोग जल्दी से, क्या हो जाएगा इसका आंसर। दूसरा का क्या होगा, आप दो करके कमेंट कीजिए।
इसका सबसे बेस्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कक्षा कक्ष की गतिविधि इस प्रकार से हो कि बच्चों को चरित्र निर्माण में सहायता मिल सके। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। ये आते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्टी क्वेश्चन तैयार करवाएं पूरा आपका पेपर, जैसे पेपर होता है वैसे ही पैटर्न में आपका पूरा चलेगा। निम्नलिखित में कौन सी परिस्थिति में बच्चे का संवेगात्मक एवं सामाजिक विकास अच्छे से होगा? तो ऐसी कौन सी परिस्थिति है जिसमें बच्चे का संवेगात्मक और सामाजिक विकास अच्छे से हो? जब बच्चे को महत्वपूर्ण माना जाए तथा उसकी भावनाओं का सम्मान किया जाए, जब बच्चे को अधिक से अधिक पढ़ने को कहा जाए, जब बच्चे को कक्षा में अच्छे अंक लाएं, जब बच्चे को बौद्धिक स्तर के अनुसार पढ़ाया जाए। तो इसमें क्या करें कि बच्चे में संवेगात्मक और सामाजिक विकास अच्छे से हो? हमको विकास, संवेगात्मक और सामाजिक विकास की बात करना है तो ऐसा क्या करना चाहिए? चलिए कमेंट कीजिए। तीसरा का आंसर क्या होगा देखेंगे, आप लोग ध्यान दीजिएगा। जो बच्चे होते हैं ना वो भावनात्मक रूप से बड़े कोमल होते हैं। यदि उनकी भावनाओं का सम्मान करते हुए उन्हें महत्वपूर्ण माना जाए तो उनके संवेगात्मक और सामाजिक विकास पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इसलिए सबसे बेस्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिएगा आप लोग अंतिम तक बने रहिएगा ना, आपको ऐसा टेस्ट पूरे यूट्यूब में नहीं मिलेगा। उन लोग क्या करते हैं, जो पुराने क्वेश्चन होते हैं CGTET का उसी को उठा लेते हैं। ये पूरा आपको नया क्वेश्चन देखने को मिलेगा, बढ़िया शानदार क्वेश्चन रहेगा आपके लिए। ठीक है, चलेगा। चौथा क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में कौन सी परिस्थिति सृजनात्मकता को बढ़ाने में सहायक होती है? इनमें कौन सी परिस्थिति सृजनात्मकता को बढ़ाने में सहायक होती है? तो ध्यान दीजिएगा, सीखने हेतु सीमित अवसर हो, सीमित शब्द आ गया गलत हो जाता है। ठीक है, बच्चों को उत्तर याद करने के लिए कहा जाए तो याद शब्द आ गया, मतलब ये भी गलत हो जाता है। किसी समस्या का समाधान बता दिया जाए, जब बच्चे को स्वयं करके सीखने के लिए अधिक से अधिक अवसर दिया जाए। तो चलिएगा आप लोग सही आंसर बता दीजिए, दोनों में से क्या आएगा, सी या डी में से कमेंट कीजिए आप लोग। चलिए सही है, ऑप्शन नंबर डी आएगा। जब बच्चे को स्वयं करके सीखने के लिए अधिक से अधिक अवसर दिया जाए तब बच्चे क्या होते हैं, परिस्थितिक सृजनात्मकता होते हैं। ठीक है, परिस्थिति के अनुसार ढल जाते हैं। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, गतिविधि आधारित शिक्षण खाली स्थान पर बल देती है। जो गतिविधि कराते तो किस पर बल देती है? सभी विद्यार्थियों की सक्रिय भागीदारी, निश्चित अवधि में गतिपूर्ण पूरा करने का, खेलने का, अनुशासित कक्षा का। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ज़्यादा समय नहीं लेंगे। चलिए क्या हो जाएगा इसका आंसर, ऑप्शन नंबर ए, सभी विद्यार्थियों की सक्रिय भागीदारी का हम लोग गतिविधि आधारित कोई भी शिक्षण कराते हैं। क्वेश्चन नंबर छठवां पर देखेंगे, यदि आप बच्चों को सिखाना चाहते हो तो बच्चों में तो बच्चों से सीखिए, यह क्या किस ओर इशारा करता है? मतलब अगर आप बच्चों को कुछ सिखाना चाहते हो तो बच्चों से भी आपको सीखना पड़ेगा। अध्यापक केंद्रित शिक्षा की ओर, बाल केंद्रित शिक्षा की ओर, मूल्यांकन केंद्रित शिक्षा की ओर, परीक्षा केंद्रित शिक्षा की ओर। चलिए बहुत शानदार क्वेश्चन है, एकदम इजी है। क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बाल केंद्रित शिक्षा की ओर है। ठीक है, बालक प्रमुख होता है इसमें।
क्वेश्चन नंबर सातवां आपके स्क्रीन पे, उच्च प्राथमिक स्तर पर। देखिए ये वीडियो ना आपके लिए वर्ग तीन वर्ग दो दोनों के लिए है ना, ठीक है, तो दोनों वाले अंतिम तक देखिएगा। ये आपको वर्ग दो के लिए क्वेश्चन डाला है। उच्च प्राथमिक स्तर पर शैक्षिक एवं कैरियर निर्देशन की आवश्यकता है, शैक्षिक एवं कैरियर एवं वैयक्तिक निर्देशन की आवश्यकता है, केवल कैरियर निर्देशन की आवश्यकता है, केवल शैक्षिक निर्देशन की आवश्यकता है। छठी से आठवीं तक बच्चों के लिए क्या दोगे आप, शैक्षणिक बस दोगे कि कैरियर भी दोगे? चलिए बताइए तो। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, शैक्षणिक, कैरियर और वैयक्तिक निर्देशन की आवश्यकता है। तीनों हमको देने की जरूरत, शैक्षणिक, कैरियर और वैयक्तिक निर्देशन। तो छठी से आठवीं तक जो बच्चे को आप पढ़ाने जाएंगे तो ये तीनों जानकारी आपको देना रहेगा, ठीक है। चलेगा, क्वेश्चन नंबर आठवां देखेंगे, बच्चों में नैतिक मूल्यों को विकसित करने का सर्वाधिक उचित तरीका क्या है? तो नैतिक मूल्य हमको विकसित करना है, ध्यान दीजिएगा, नैतिक मूल्य, ठीक है। प्रातःकालीन सभा में बच्चों को नैतिक उपदेश देना, नॉट इंटरेस्ट. विद्यार्थियों के सामने एक परिस्थिति रखना और उस पर निर्णय लेने के लिए कहना, ये हो सकता है। शिक्षक एवं बड़ों द्वारा नैतिक मूल्यों को प्रदर्शित करना, विद्यार्थियों को नैतिकता और अनैतिकता के बीच अंतर करना। तो चलिए आप लोग अपने अनुसार सबसे बेस्ट आंसर बताइए। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? ऑप्शन नंबर सी, शिक्षकों एवं बड़ों द्वारा नैतिक मूल्यों को प्रदर्शित करना, क्योंकि बच्चे देखकर ही सीखते हैं। अगर आपका टीचर सबसे बेस्ट नैतिक मूल्य वाला है तो आप भी उन्हीं की तरह बनना चाहेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर आगे बढ़ते हैं। चलेगा, कक्षा में पांच शारीरिक विकलांग बच्चे हैं, ठीक है, आपकी कक्षा में पांच शारीरिक विकलांग बच्चे हैं। खेल के कालांश में उन्हें एक कोने में बैठाना चाहिए ताकि वे खेल का आनंद ले सके। अन्य बच्चों के साथ उचित खेलों में हिस्सा लेने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। केवल आंतरिक खेलों में हिस्सा लेने की अनुमति देना चाहिए। कक्षा के सभी विद्यार्थियों के साथ खेलने के लिए जोर डालना चाहिए। चलिए अपने अनुसार बेस्ट आंसर चुनिएगा ना। तो इसका क्या हो जाएगा best answer? Option number B, अन्य बच्चों के साथ उचित खेलों में हिस्सा लेने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, ठीक है। चलिएगा क्वेश्चन नंबर दसवां देखेंगे, अंतिम में बने रहिएगा, बहुत सारा आपका नया क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। जीन पियाजे के अनुसार अनुकूलन खाली स्थान के द्वारा होता है, बताइएगा। अनुकूलन आत्मसातकरण, व्यवस्थापन, अनुभव या आत्मसातकरण एवं व्यवस्थापन। तो जीन पियाजे के अनुसार अनुकूलन खाली स्थान के द्वारा, तो बताइए। चलिएगा अपने अनुसार सोच के बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, आत्मसातकरण व व्यवस्थापन द्वारा होता है। जीन पियाजे के अनुसार अनुकूलन किसके द्वारा होता है? तो आत्मसातकरण और व्यवस्थापन के द्वारा। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्यारहवां क्वेश्चन, परामर्श में सम्मिलित नहीं है, क्या आपको परामर्श नहीं देना चाहिए? बच्चों को धैर्यपूर्वक सुनना, बच्चे से मित्रतापूर्ण बातचीत करना करना चाहिए, बच्चे के दृष्टिकोण को समझना, बच्चों में अनुशासन में रखना, बच्चों को अनुशासन में रखना। तो सबसे बेस्ट आंसर आपको बताइए इसमें क्या चाहिए। देखिए बच्चों के धैर्यपूर्वक सुनना चाहिए, सही है भाई, सुनना चाहिए। बच्चे से मित्रतापूर्ण बात करना करना चाहिए, बच्चे के दृष्टिकोण समझना चाहिए, बच्चों को अनुशासन में रखना जरूरी नहीं है, ये नहीं बोला गया है कि बच्चों को अनुशासन में रखना। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, राज्य स्तर पर कक्षा पहली से आठवीं तक की पाठ्यचर्या पाठ्यचर्या का निर्माण कौन करता है? S C E R T, S C E R T, N C R T, N C E R T या N C E R T या सीमेट। बताइए छठी से बारहवीं तक राज्य स्तर पर कौन इसका पाठ्यचर्या निर्माण करती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या हो जाएगा इसका answer? S C E R T, ठीक है, हमारा जो हर राज्य में होता है, ठीक है। <clears throat> चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्याह्न भोजन के दौरान उच्च जाति के विद्यार्थी निम्न जाति के विद्यार्थियों के साथ एक पंक्ति में भोजन करने से इनकार करते हैं, तो आप क्या करेंगे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसी क्वेश्चन आपको घुमा पूछता है शिक्षक भर्ती में। आप पृथक बैठकर व्यवस्था करने हेतु सहमत हो जाएंगे, ठीक है, अलग अलग बैठा देते हैं करके, या आप उच्च अधिकारियों से निर्देशन प्राप्त करेंगे, आप विद्यार्थियों के एक साथ बैठाकर भोजन करने के लिए सहमत कर लेंगे, आप विद्यालय में मध्याह्न भोजन पकाना ही बंद कर देंगे। बताइए क्या करेंगे आप, ऐसा आपका सिचुएशन होगा तो? तो ऑप्शन नंबर सी सबसे बेस्ट आंसर है, आप विद्यार्थियों को एक साथ बैठाकर भोजन करने के लिए सहमत करा लेंगे। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह है, विज्ञान में मोनिका की संप्राप्ति अच्छी है, ठीक है, मोनिका विज्ञान में अच्छी है किंतु गणित में खराब है, इसका प्रमुख संभाव्य कारण क्या हो सकता है? बालिकाएं प्राय गणित में कमजोर होती है, नहीं बोल सकते, कैसे बोल देंगे? मोनिका के माता पिता अशिक्षित है, ये भी नहीं बोल सकते। गणित शिक्षण प्रभावी नहीं है या गणित कठिन विषय है, बताइए क्या संभावित कारण हो सकता है? तो देखिए ये कठिन तो नहीं है, ये भी नहीं बोलते हम लोग। हम लोग का बेस्ट आंसर है गणित शिक्षा प्रभावी नहीं, मतलब अच्छे से वहाँ नहीं पढ़ाया जा रहा गणित का शिक्षण, इसीलिए मोनिका को वो ख़राब है, ठीक है, अच्छा नंबर नहीं आता क्योंकि गणित का शिक्षण अच्छे से नहीं है वहाँ। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एक शिक्षक की नियुक्ति सुदूर गांव में की जाती है जहां पर ग्रामवासी अशिक्षित हैं, ठीक है, वहाँ जितने गांव वाले सब अशिक्षित हैं, तथा विद्यालय भवन एवं पेयजल का भी अभाव है। गांव में कार्य करने में सबसे बड़ी बाधा क्या है? विद्यालय भवन का अभाव ये सबसे बड़ी बाधा है, या अशिक्षित माता पिता, या समस्या समाधान हेतु प्रेरणा का अभाव, या पेयजल सुविधा का अभाव। बताइए सबसे बेस्ट आंसर क्या होगा, क्या चीज़ का आपको दिक्कत महसूस होगा?
कमेंट कीजिए आप लोग। और जितने लोग भी देख रहे हैं, एक बार लाइव से ऑफ करके एक बार थंबनेल जो लाइक का बटन है उसको लाइक कर दीजिए आप लोग चैनल को, ठीक है। मतलब इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक के बटन को प्रेस करके, ताकि हमको भी पता लगे कि आप लोग को पसंद आ रहा है कि नहीं क्लास। और क्लास के बाद लास्ट में कमेंट जरूर करके फीडबैक दिया करें आप लोग आज का क्लास कैसा लगा, ठीक है। चलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, समस्या समाधान हेतु प्रेरणा का अभाव है। ये सबसे बड़ी समस्या है कि वहाँ कोई पढ़े लिखा नहीं है, कोई अशिक्षित है तो कोई प्रेरणा नहीं देगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं। कोहल कोहबर्ग के अनुसार सही और गलत प्रश्न के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन प्रक्रिया को क्या कहते हैं? नैतिक दुविधा, असहयोग, सहयोग की नैतिकता, नैतिक तर्कणा, नैतिक यथार्थवाद। चलिए बताइएगा इसका आंसर क्या होगा आपके अनुसार। तो चलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, नैतिक तर, तर्क का, ठीक है, नैतिक तर्कणा, ठीक है। तो जो तर्क करते हैं वही चिंतन प्रक्रिया को शामिल किया गया उसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सत्रह, फास्ट करेंगे थोड़ा, ठीक है, तीस क्वेश्चन करना है। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के अंतर्गत वाक्यांश व्यापक मूल्यांकन क्या इंगित करता है, क्या बताता है ये जो व्यापक मूल्यांकन शब्द है? समस्त पाठ्यक्रम का मूल्यांकन, सभी विषयों का मूल्यांकन, संज्ञानात्मक क्षेत्र, भावनात्मक क्षेत्र, मनोगत्यात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन या संज्ञात्मक संज्ञानात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन। चलिए बताइएगा। तो इसका सही आंसर सभी को पता होगा, देख के समझ में आएगा होगा ऑप्शन नंबर सी, संज्ञानात्मक, भावनात्मक, मनोगत्यात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन। तीनों का जब मूल्यांकन होगा तभी हम उसको सतत एवं व्यापक मूल्यांकन कह सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, विद्यार्थी द्वारा गणित की कक्षा में सीखी गई अवधारणा का उपयोग भूगोल की कक्षा में किया जाता है, यह उदाहरण है। सकारात्मक अंतरण, नकारात्मक अंतरण, शून्य अंतरण या इनमें से कोई नहीं। चलिए बताइए अट्ठारह का आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, जब पहले के सीखने का प्रभाव किसी नई अनुक्रिया के निष्पादन पर पड़ता है तो इसे हम लोग सीखने का अंतरण कहते हैं। गणित कक्षा में सीखी गई अवधारणा का उपयोग भूगोल कक्षा में करना सकारात्मक अंतरण का उदाहरण है, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किशोरों के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन उचित है बोला, ठीक है। चिंतन का मूर्त क्रियाओं में प्रदर्शित होना, जो हम लोग चिंतन करते हैं उसको सामने दिखाते हैं। बुद्धि लब्धांश में अकस्मात वृद्धि हुई, संवेगात्मक प्रोत्साहन की घटना बढ़ जाना, पढ़ाई के प्रति लापरवाह रवैया। जो किशोर होते हैं उनमें क्या इनमें से गुण होते हैं ये बताना है आपको। तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संवेगात्मक प्रोत्थान की घटना बढ़ जाती है, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तित्व विकास में खाली स्थान एक महत्वपूर्ण भूमिका निर्वाह करता है। बताइए व्यक्तित्व विकास में क्या करता है? अनुवांशिकता और वातावरण का मिश्रण, परीक्षाओं की संख्या, अनुवांशिकता या वातावरण। यह भी आपका CGTET में आ, पूछा गया तो क्वेश्चन का ऐसे घुमा के पूछा था, ठीक है, ऑप्शन अलग था लेकिन व्यक्तित्व निर्माण महत्वपूर्ण करके पूछा था आपका अनुवांशिकता, वातावरण, ये सारी चीज़ें ऑप्शन में थे।
ठीक है, चलिए इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, जो अनुवांशिकता है और वातावरण का मिश्रण, ये दोनों महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखेंगे, शिक्षक की सबसे मुख्य जिम्मेदारी क्या होती है? ठीक है, टीचर का क्या मुख्य जिम्मेदारी है? कठोर अनुशासन बनाए रखना, ये तो गलत हो गया जी। विद्यार्थियों के विभिन्न अधिगम शैली के अनुसार सीखने के मौके उपलब्ध कराना मोस्ट अच्छा लग रहा है। पाठ्य योजना तैयार करना, उसके अनुसार पढ़ाना, यथासंभव क्रियाकलाप का आयोजन करना। तो सबसे मुख्य बोला है तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर बाईस, विचार न केवल भाषा को निर्धारित करते हैं बल्कि उसे आगे भी बढ़ाते हैं, यह किसका विचार था? तो भाषा समझ कौन है? आप तो देखिए साथ जान रहे होगे, इसका कमेंट आगे होगा। तो ये कौन बोला है? ये तो ये बोला जीन पियाजे जी बोले हैं, याद कर लीजिएगा। ठीक है, विचार न केवल भाषा को निर्धारित करता है बल्कि उसे आगे भी बढ़ाता है, यह कथन किसका है? जीन पियाजे का। ठीक है, देखिए मैं अभी नहीं पढ़े रहते ये क्वेश्चन नहीं बनता, तो ध्यान से देखा करिए, पूरा अंतिम तक देखिएगा। कक्षा में प्रभावी अनुशासन बनाए रखने के लिए शिक्षक को चाहिए कि वह विद्यार्थियों जो करना चाहते हैं उसे करने दे, विद्यार्थियों में कड़ाई से व्यवहार करें, विद्यार्थियों को कुछ समस्या हल करने के दे, बी और सी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सबको लग रहा होगा ऑप्शन नंबर सी ही आएगा। ठीक है, सबको पता चल गया होगा सी है इसका सही आंसर। विद्यार्थियों को कुछ समस्या हल करने के लिए दे दो तो ऑटोमेटिक वो चुपचाप बैठ जाएगा। चलिए क्वेश्चन चौबीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। समान विद्यार्थियों के साथ यदि आपको एक नेत्र बधित विद्यार्थी को पढ़ाने का अवसर प्राप्त हो तब आप उससे कक्षा में किस प्रकार व्यवहार करना चाहेंगे? उस पर अतिरिक्त ध्यान नहीं देंगे जिससे वह अधिकांश की पढ़ाई में बाधा पहुंचती है। कक्षा में उसके साथ सहानुभूतिपूर्वक व्यवहार करेंगे। आप सोचेंगे कि अध्यापन उसकी नियति ही थी और कुछ नहीं, अंधापन उसकी नियति थी। ठीक है, अंधापन। आगे वाली पंक्ति में उसके बैठने की व्यवस्था करेंगे और उसकी सुविधा के अनुसार गति से उसको पढ़ाएंगे। चलिए सही आंसर बताइएगा, सबसे बेस्ट आंसर। तो बेस्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, आगे वाली पंक्ति में उसको बैठाने की व्यवस्था करेंगे और उसकी सुविधा के अनुसार गति को से उसको पढ़ाएंगे। ठीक है, चलेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, आप लोग ध्यान दीजिएगा, अभी प्रयोगशाला का बैच स्टार्ट हो गया हमारा। ठीक है, प्रयोगशाला का प्रयोगशाला का शानदार अभी स्टार्टिंग ऑफर है, बाद में ये बढ़ जाएगा। केवल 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 अभी क्या है आपका दो सौ निन्यानवे रुपये में हो रहा है रजिस्ट्रेशन, फिर ये पाँच सौ छः सौ हो जाएगा। तो अभी कर लीजिएगा, चार तारीख से इसका भी बैच स्टार्ट है, मतलब कल से। तो शानदार मौका है। इसमें केवल बारहवीं पास मंगा है ना, ट्वेल्थ पास ना आपका डी एड चाहिए, ना बी एड चाहिए, ना टेट पास चाहिए, सिर्फ सिर्फ बारहवीं पास और बारहवीं का ही सिलेबस है। एक बार आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, शानदार तरीके से आपका बनेगा।
तो बारहवीं पास वाले जो बच्चे होंगे ध्यान दीजिएगा, ले लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, विकास का अनुवांशिकता के प्रभाव की सीमा विकास पर, ठीक है, विकास पे बात करें हम लोग, अनुवांशिकता कहाँ तक उसका प्रभाव डालती है, उसकी सीमा का सबसे अच्छा वर्णन निम्न किसके द्वारा होता है? अनुवांशिकता निर्धारित करती है कि कोई कितना विकसित होगा, अनुवांशिकता निर्धारित करती है कि किसी को कितना विकसित किया जाए, ए और बी दोनों या ए या बी। चलिए बताइए इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अनुवांशिकता निर्धारित करती है कि किसी को कितना विकसित किया जा सकता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखेंगे, चार क्वेश्चन और अंतिम तक बने रहिएगा। अधिकतम प्रबलनकारी प्रभाव, अधिकतम प्रबलनकारी प्रभाव के लिए दिया गया रिवार्ड होना चाहिए। उत्तर प्राप्त होने के तुरंत बाद, उत्तर प्राप्त होने के ठीक पहले, या उत्तर देने के साथ साथ उसी क्षण, उत्तर देने के पर्याप्त विलंब के पश्चात। चलिए बताइए क्या सही आंसर होगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, उत्तर प्राप्त होने के तुरंत बाद आप किसी को देते हैं रिवार्ड तो अधिकतम प्रभाव प्रबलन प्रबलनकारी प्रभाव देता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखेंगे, नया प्रगतिशील शिक्षा शास्त्र प्रदर्शित करता है क्या? नया प्रगतिशील शिक्षा शास्त्र प्रदर्शित करता है अधिगम में निर्धारण, अधिगम का निर्धारण, अधिगम के लिए निर्धारण, अधिगम के साथ साथ निर्धारण। चलिए बेस्ट आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अधिगम के लिए निर्धारण। ठीक है, अधिगम के लिए निर्धारण। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, पांचवी कक्षा के ऊपर के विद्यार्थियों द्वारा की गई त्रुटि का खाली स्थान संकेत माना जा सकता है। उसकी अधिगम कुशलता में कमी, उनका अधिगम चरण, उनकी अधिगम असक्षमता है, अधिगम के प्रति अबोधता। तो इसका सही आंसर क्या होगा कमेंट कीजिए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उसका अधिगम चरण। ठीक है, देखिए शिक्षण अधिगम प्रक्रिया एक चरणबद्ध प्रक्रिया होती है। ठीक है, पांचवी कक्षा से ऊपर विद्यार्थियों द्वारा की गई त्रुटि को उनका अधिगम चरण का संकेत माना जाता है। ठीक है, क्योंकि ये आपको पहले बताया कि क्या होता है, ये आपका एक शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया का चरणबद्ध है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं, लास्ट दो क्वेश्चन। विज्ञान एवं कला प्रदर्शनियाँ, संगीत और नृत्य प्रस्तुतियाँ विद्यालय पत्रिका निकालने के लिए खाली स्थान के लिए है। विभिन्न व्यवसायों के विद्यार्थियों को प्रशिक्षित करने, विद्यालय के नाम रोशन करने, अभिभावक को संतुष्ट करने, विद्यार्थियों को सृजनात्मक मार्ग उपलब्ध कराने। सही आंसर दीजिएगा। तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, शिक्षार्थियों को सृजनात्मक मार्ग उपलब्ध कराने के लिए हम लोग ये सारी विषय रखते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तीस देखेंगे, अंतिम क्वेश्चन, उसका बताइए कितना सही हुआ आपका।
क्वेश्चन नंबर तीस है, समावेशी शिक्षा उस विद्यालयी शिक्षा व्यवस्था की ओर संकेत करती है जो केवल विद्या बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने की आवश्यकता पर बल देती है, जो सभी निर्योग्य बच्चों को शामिल करती है, जो उनके शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक, भाषिक तथा अन्य योग्यता को ध्यान में रखे बगैर सभी बच्चों को शामिल करती है, जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को विशिष्ट विद्यालय के माध्यम से शिक्षा देने में प्रोत्साहित करती है। तो समावेशी शिक्षा में क्या होता है ये सोच के बताइएगा। तो इसका सही आंसर आपको बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर सी, जो शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक, भाषिक अन्य विभिन्न योग्यता स्थितियों को ध्यान में रखकर बगैर सभी बच्चों को शामिल करना। ठीक है, चलेगा। तो हमारा जो आज का जो ये मॉडल पेपर है यहीं समाप्त हुआ। अब कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो अभी तक हमारे टीचर भर्ती में एडमिशन नहीं लिए हैं वो ले लीजिए। वर्ग तीन का है केवल चार सौ निन्यानवे रुपये, ठीक है, और वर्ग दो का है आपका छः सौ निन्यानवे रुपये। दोनों बैच आपका बारह सौ रुपये पड़ता है। अभी भी रजिस्ट्रेशन हो रहा है, पुराने टेस्ट सारे मिल जाएंगे आपको, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल वहाँ से नंबर लेके एक बार ज़रूर मैसेज करके डिटेल देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं, एक बार शेयर कर दीजिए जाते जाते आप लोग शेयर के बटन से जाके व्हाट्सअप स्टेटस में शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बेस्ट ऑफ लक।